हेलो फ्रेंड्स यह आप देख सकते हो मेरा मिरोर पॉलिशिंग के बाद और आज मैं इस मिरोर का रॉंची टेस्ट करने जा रहा हूँ और यह आप देख सकते हो मिरोर का स्टेंड और यहाँ पर दो कील्ट होका है मैंने मिरूर को बार्टिकल रखने के लिए और यहाँ पर दो रखड़ी के टुक्रा लगा दिया और यह देख सेकते हो एक स्क्रू मैंने इस तरह फिटिंग किया है स्टैंड को टील्ट करने के लिए और यह स्क्रू को घुमा के मिरूर का टील्ट एंगल को एडजस्ट किया जा सकता है कुछ इस तरह और यह आप देख सकते हो मेरा रोंची टेस्टार दूसरे एक टेबिल पर यह आप देख सकते हो बेरी सिंपल डिजाइन मैंने ज्यादा कॉंप्लेक्स डिजाइन नहीं बनाया है सिर्फ दो प्लाइवट के टुकड़े को पर्पेंडिगुलरली मैंने जॉइन्ट कर दिया है और यह आप देख सकते हो बीच में एक रेक्टेंगुलर विंडो कर दिया और यह रॉंचिग्रेटिंग स्लाइड के उपर प्रिंटेड है यह 50 LPI रॉंचिग्रेटिंग है और यह आप देख सकते हो एक होल क्या है LED के लिए और यह है रेक्टेंगलर विंडो जिसके थूँ रॉंचिग्रेटिंग देखा जाता है और यहाँ आप देख सकते हो मैंने इस होल पे एक ग्रीन LED लगाया और यह आप देख सकते हो LED की एक लेक पर 1K का रेजिस्टेर लगाया है मैंने ताकि LED ना जले और इस LED को मैं इस मोबाल चार्जर से पावार दूँगा आप चाहे तो बेटरी से भी पावार दे सकते हो और इस रंची टेस्टर को मैं इस तरह आगे पीछे मोब कराऊंगा इस तरह इमेज को फोकस करने के लिए और दाए और बाए और यह आप देख सकतो मिरोर को और रंची टेस्टर को किस तरह मैंने रखा है दो टेबिल पर और दोस्तो मिरोर और रंची टेस्टर के बीज जो डिस्टेंस है वो मिरोर का फोकल लेंग का डाबल होना चाहिए यानि मिरोर का रेडियास अफ करवेचार के बराबर झाल और आप में घर का कड़के और दर्वाजा बंद करके लाइट आफ कर दिया है और यह आप देख सेकतो हो LED का इमेज साइड में इसको स्लाइड के उपर ले जाना है इस तरह रंची टेस्टर को मूब करके और यह देख सकते हो LED का इमेज स्लाइड के उपर और रंची टेस्टर को आगे पीछे मूब करा के रंची बेटर्ण को इंसेट फोकास और आउट साइड फोकास लिया जा सकता है और अब मैं इस तरह एक ट्रांसलूसेंट प्लास्टिक का टुक्रागो LED और स्लाइड के बीच रग दूंगा लाइट को डिफ्यूज करने के लिए डिफ्यूज लाइट में पैटर्ण अच्छे दिखते हैं और यह आप देख सकते हो रंची पैटर्ण रेक्टेंगलर विंडो के थुरू यह आप देख सकतो हो इंसाइट फोकस में रंची बैंट कैसा दिखेगा और आप इंसाइट फोकस से दीरे दीरे अउटसाइट फोकस के ओर अगर आप जाते हैं तो रंची बेटान कैसे दीखेगा यह आप देख सकते हो तो आप मैं इस मिरोर का मिरोर कोटिंग करूँगा इसका भी वीडियो में डाल दूँगा तो इसलिए मेरा चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे साथ रहे और कोई डाउट है तो कमेंट कीजिए थैंक्स पर वाचिंग